मरम्मतें खुद की रोज करता हूं, फिर भी न जाने क्यों रोज मेरे अंदर एक नुक्स निकल आता है। मन की लिखूं तो शब्द रूठ जाते हैं और सच लिखूं तो अपने रूठ जाते हैं। मानो तो एक रूह का रिश्ता है हम सभी का, न मानो तो कौन क्या लगता है किसी का। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 16 जून के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 16 June 2023 है और दिन शुक्रवार का है। आज के विशेष उपाय में कर्म और भाग्य का सिद्धांत क्या है, यही आज के दिन आपको बताऊंगा। अक्सर लोग कहते हैं कि भाग्य में लिखा होगा तो मिल जाएगा, जिस ऊपर वाले ने जो लिखा है उसको कोई बदल नहीं सकता, जो ऊपर वाला चाहता है वही होगा। ये जो है इसके पीछे का सिद्धांत क्या है, अक्सर लोग ये गलत क्यों हैं, यही चीज आज के दिन आपको बतलाने वाला हूं। बात करते हैं पंचांग की, तो संवत 2080 का आषाढ़ कृष्ण पक्ष चल रहा है। त्रयोदशी तिथि सुबह के आठ बज के इकतालीस मिनट तक है, जिसके बाद में चतुर्दशी तिथि आरंभ होगी। कृतिका नक्षत्र दोपहर के तीन बजकर के सात मिनट तक है, जिसके बाद में रोहिणी नक्षत्र है, तो वहीं वृषभ राशि का चंद्रमा आज के दिन रहेगा। सुबह के साढ़े दस बजे से बारह बजे तक का समय ये राहुकाल का है। इस समय में कोई भी मांगलिक काम की शुरुआत, कोई भी बड़ा परचेज, कोई भी बड़ी यात्रा नहीं करनी है। तो वहीं शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो है जिसमें आप ये सभी काम कर सकते हैं वो है सुबह के सात बज के उन्नीस मिनट से दस बज के उन्नीस मिनट तक। ऐसे में दक्षिण दिशा में यात्रा करेंगे तो और ज्यादा बेहतर होगा, शुभता ज्यादा होगी, लाभ कमाने का मौका मिलेगा। पर दिशाशूल दोष पश्चिम और नैऋत्य दिशा यानी कि साउथ वेस्ट में लगने वाला है, तो इसके कारण जो भी इस दिशा में यात्रा करने वाले हैं दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए जौ का उपयोग जरूर कीजिएगा। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की, तो आज के दिन आश्रय योग, संख्यापाश योग, वरिष्ठ योग, शंख योग, लक्ष्मी योग, नीच भंग राज योग का आपको साथ मिलने वाला है। अगर अभी तक ये सवाल बार बार पूछते हैं कि मेरी कुंडली में राजयोग कौन से हैं, कैसे मुझे पता चलेगा कि मेरी कुंडली कहती क्या है? अक्सर जब मैं यहां पर बात करता हूं कुंडली को लेकर के, ग्रहों की स्थिति को लेकर के, तब आप कैसे जान पाएंगे? तो इसके लिए आपके स्वयं के पास में संपूर्ण राजयोग जन्म पत्रिका होनी जरूरी है।
ना ही सिर्फ स्वयं की कुंडली पढ़ने का आपको पता चलेगा, बल्कि आपकी कुंडली में राजयोग कौन से हैं, दुर्योग कौन से हैं, जिंदगी में बेहतर समय कब आएगा, तो कौन से उपाय आपको अपनी कुंडली अनुसार करने चाहिए, उन सभी का ज्ञान आपको स्वयं की कुंडली से मिल सकता है। करना क्या है, इन नंबर्स पर संपर्क करना है, इनसे पूछना है कि अगर स्वयं की राजयोग जन्म पत्रिका बनवाना चाहते हैं तो कैसे बनेगी और कब मिलेगी। यहां से सारी जानकारी आपको प्राप्त हो सकती है। बात बस इतनी है कि मेहनत ये आपको करनी है फोन लगाने की। चलिए अब बात करते हैं लाख रुपए की। अगर कर्ज लिया है, चुकाने में देरी हो रही है, तो आपको क्या करना चाहिए? अक्सर देखा गया है कि कर्ज के तले लोग दबे रहते हैं, परेशान होते हैं, खर्चे तो कम कर देते हैं तो कमाई भी पूरी नहीं हो पाती। कर्ज एक ऐसा दीमक है जो जिंदगी में अगर घुस जाए तो धीरे-धीरे पूरी जिंदगी को खा लेता है। उपाय क्या करना है? आटा लेकर के उसमें गुड़ डाल करके उसको मिक्स कर लीजिए। 40 दिन तक उसकी गोलियां बना करके मंगलवार के दिन मछलियों को खिलाइए। ऐसा करने से कर्ज से मुक्ति आपको 100% मिल सकती है। आइए बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करूंगा मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 35% सपोर्ट की बनने वाली है, पर जिसके कारण आज के दिन लालच के चलते असंतोष भी महसूस होगा, तो वहीं फाइनेंशियल लॉस भी उठाना पड़ेगा। कोई बहुत अच्छा क्लाइंट जो है आपकी दुकान पर हर रोज आता है, आपके लिए बार बार काम लेकर के आता है, आपको बड़े काम देता है, आज उससे कहीं ना कहीं पे बहस होना या फिर उससे बिजनेस ना मिल पाना यह आपको परेशान कर सकता है। ऐसे समय में चिंता भी ज्यादा रहने वाली है। तो वहीं बच्चों की पढ़ाई को लेकर के, उनके स्कूल को लेकर के आज के दिन ज्यादा परेशान होते नजर आएंगे। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी यही कहूंगा कि आज के दिन प्रेशर में आकर के आप ओवर अचीव करने की जो आपके अंदर क्षमता है, या फिर ये कहूं कि जो मानसिकता है कि और ज्यादा आपको प्रेशराइज किया जा रहा है, और काम कीजिए और बिजनेस लाइए, ये आज के दिन आपके रिश्तों को आपके क्लाइंट्स के साथ में बिगाड़ सकता है। जो काम हो सकता था वो भी आज के दिन नहीं हो पाएगा। ये प्रेशर जो है, सीटी बज रही है, इस प्रेशर की सीटी को शांत होने दीजिए, फिर काम कीजिएगा, ज्यादा बेहतर रहेगा, वरना यहां के भी नहीं रहेंगे और अपने क्लाइंट्स के भी नहीं रह पाएंगे। ये परेशानी ज्यादा आपके लिए बन सकती है। ऐसे समय में परिवार के साथ में कोई भी बात होती है तो अपना आपा मत खोइएगा। सीधे तौर पर वहां से मुझे समझ में नहीं आता है, माफ कर दीजिए, कभी और बात कर लेंगे, ये मानसिकता ज्यादा बेहतर रहेगी चीजों को टालने की। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑफ व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव बना रहे हैं। ये पॉजिटिविटी आज के दिन आपको ना ही सिर्फ अपनी कमाई में देखने को मिलेगी बल्कि रिश्तों में भी देखने को मिलेगी। खास तौर पर जो लोग बिजनेस करते हैं, सोशल मीडिया पर अपना काम करते हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं या तो फिर पब्लिक पर्सनालिटी हैं, उनके लिए आज का दिन सबसे शानदार बनने वाला है। अच्छे से लोगों से मुलाकात होना, उनसे कमिटमेंट्स पाना, अच्छी इनकम हो जाना, ये सभी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो कॉन्फिडेंस भी इतना ज़्यादा है कि नई लोगों को जोड़ने में भी आज के दिन परेशानी नहीं होने वाली। खास तौर पर जो नेटवर्क मार्केटिंग का काम करते हैं या तो फिर जो हेल्थ इंस्टीट्यूट चलाते हैं, डाइट इंस्टीट्यूट चलाते हैं, उनके लिए समय बहुत ज़्यादा शानदार रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में और पारिवारिक जीवन में तो काफ़ी ज़्यादा बेहतर ये समय कहूँगा। तो यहीं पर वाहन का सुख मिलना, अच्छी बातें होना, भाग्यवशात काम हो जाना, ये आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा खुश कर सकते हैं। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 22 dots. Overall situation only and only 20% support की है और ऐसे में ऊंट पे बैठे हुए को कुत्ता जरूर काटता है। इसका मतलब यह है कि डर भी बना रहेगा, तो वहीं पर लोग आज के दिन आप पर हावी भी होंगे, नुकसान भी उठाना पड़ेगा, तो हेल्थ वाइज भी समस्याएं इस समय में है। कहीं से भी बचने की जो मानसिकता है वो आपके स्वयं के अंदर भी नहीं होगी, जिसको हम कहते हैं कि मति भ्रष्ट हो जाती है कि सामने रास्ता है पर कर कुछ नहीं पा रहा हूं, जो प्रेशर झेल रहा हूं उससे बाहर निकलने का रास्ता मुझे मालूम है पर हिम्मत नहीं हो रही। यही आज के दिन देखने को मिलने वाला है कि जो भी चीजें हो रही है उसको सिर्फ और सिर्फ झेलना पड़ सकता है। ऐसे समय में यात्रा अगर की जाए या खास तौर पे आप एमएनसीज में काम करते हैं और आपको वर्कलोड ज्यादा दिया जा रहा है, प्रेशराइज किया जा रहा है, तो इस प्रेशर में आप गिव इन कर सकते हैं। यहां पर सोच समझ करके चीजों को एनालाइज करके लॉजिकली सोच करके आगे बढ़ना ज्यादा जरूरी है। ज्यादा प्रेशर झेल करके गलत डिसीजंस मत लीजिएगा। ऐसे समय में कहीं ना कहीं एचआर के पास से भी आपको कंप्लेंट आ सकती है, बुलाया जा सकता है और अनएथिकल बिहेवियर के लिए आपको दोषी ठहराया जा सकता है। सोच समझ करके आगे बढ़ना ज्यादा बेहतर रहेगा। खाकी कलर का इस्तेमाल करें तो बेहतर हो सकता है ये समय, कुछ बेहतरी इसमें हम एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं। तो शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में आपके लिए बन रही है 100% पॉजिटिविटी की। यहां पर अपने कंपटीशन को परास्त करने का मौका, अच्छी यात्राओं का मौका, तो वहीं पर अच्छी कमाई भी मिलने वाली है। कहीं पैसे अटके हुए हैं और नहीं मिल पा रहे थे, लाख बार कोशिश कर ली है तो एक बार, एक लाख और एक बार आज कोशिश और कर लीजिए, क्योंकि आज के दिन जो आप जाने वाले हैं वापस कलेक्शन के लिए आपको पैसे जरूर मिलेंगे। थोड़ा एग्रेसिव और स्टबर्न होने की जरूरत आपको पड़ने वाली है। यहां पर यंगस्टर्स जो हैं उनके लिए भी काफी ज्यादा अच्छा दिन कहूंगा कि रोमांस भी पनपेगा, तो वहीं पर अपने रिश्तों में आज के दिन गहराइयां भी देखने को मौका मिलने वाला है। स्वास्थ्य में सुधार इस समय में वृद्ध लोगों के लिए जरूर कहूंगा, और ऐसे समय में यंगस्टर्स जो हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, देने वाले हैं, आज के दिन अगर कोई एग्जाम है आपका तो ये चीज जरूर कहूंगा कि शानदार रिजल्ट आने वाले हैं। बहुत कॉन्फिडेंस के साथ में इस एग्जाम को देंगे और बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी आपको मिलेगा। तो ये जो डबल थिंकिंग है कि क्या मेरा हो पाएगा, इतने ज्यादा लोग एक ही एग्जाम को देते हैं, क्या कुछ होगा, इस मानसिकता को छोड़ दीजिएगा। ये मान करके चलिए कि लाख हैं, उस लाख में से आप एक हैं, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का सात अष्टक वर्ग में 26.70% सपोर्ट के, सॉरी पॉजिटिविटी के साथ में आज के दिन को बताएंगे। काम में भी सफलता मिलेगी, मन भी लगेगा। तो ये जो शिकायत थी कि मन नहीं कर रहा है, समझ में नहीं आता है, मेहनत इतनी क्यों करता हूं, मिल कुछ नहीं रहा है, ये जो मानसिकता पिछले चार दिन से चल रही थी, आज उस पर ठहराव लगने वाला है। आज कमाएंगे, आज जो सोचते थे वो सभी पाएंगे। यहां पर अच्छे सफल रिश्ते भी आपके बनेंगे, तो वहीं पर लोगों को इंप्रेस करना, उनसे अपना काम निकलवाना, तो वहीं पर बड़े-बड़े लोगों से फेवर पाना, ये सभी चीजें देखने को मिलने वाली है। यहां पर प्रॉपर्टी को लेकर के खास तौर पे अगर कुछ सोच रहे हैं, खरीदने की बात हो रही है या तो फिर आगे बढ़ रहे हैं, तो मान करके चलिए जो शनि वक्री होने वाला है कल से, ये सिचुएशन आपके लिए इस तरफ पॉजिटिव बना देगा। और अगर अभी तक वक्री शनि का राशिफल हमारे चैनल पर नहीं देखा है तो देख लीजिए क्या फायदा होने वाला है, तो वहीं पर पॉजिटिविटी को और कैसे बढ़ाना है, ये सभी चीजें उस एपिसोड में आपको मिलेंगी। आज के लिए शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर थर्टी थ्री परसेंट सपोर्ट की बन रही है। इसके कारण ये कहूंगा कि कहीं ना कहीं मेडिटेशन की तरफ, सेल्फ रिफ्लेक्शन की तरफ, सेल्फ डेवलपमेंट ये आज के दिन आप ज्यादा करते नजर आएंगे। आपका जो ध्यान है वो इस तरफ ज्यादा है। कमाई हुई, मन क्या विचलित हो रहा है, रिश्ते कैसे हैं, दोस्त क्या कहते हैं, परिवार वाले क्या कहते हैं, इन सब चीजों को छोड़ करके आज के दिन खुद पर कंसंट्रेट करने का दिन है और वही आप करते नजर आएंगे। यहां पर व्यापारी वर्ग का हो या नौकरी करने वाला, आज के दिन टेंशन कम लेगा। नाइन्थ हाउस का चंद्रमा है, फिर भी कह रहा हूं कि टेंशन कम लोगे, खुद पर ज्यादा फोकस करोगे। आज बाउंड्री बनाने का दिन है।
कि एक लाइन खींच दोगे कि इसके आगे ये काम नहीं हो सकता और इससे आगे मुझे फोर्स किया जाए तो मैं काम नहीं कर सकता। ये बहुत ही क्लियरली आज के दिन आप मेंशन करते हुए नजर आएंगे और इसके रिपरकशंस क्या हैं, इसके एक्शन वापस क्या होगा, उससे आज के दिन आपको चिंता नहीं पड़ने वाली और कहीं ना कहीं पे सेल्फ ग्रोथ की तरफ यह आपका कदम काफी ज्यादा अप्रिशिएट भी किया जाएगा, ना ही सिर्फ आपके सीनियर से, आपके कलीग्स से भी। आज के दिन कोशिश कीजिएगा कि ऑरेंज कलर का इस्तेमाल करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। तो शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं तुला राशि की। एट्थ हाउस का चंद्रमा है, फिर भी अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स दिन को 80% आपके लिए सपोर्टिव बना देंगे। ज्यादा से ज्यादा फिजिकल पेन, चोट लगना, ये कहा जा सकता है कि ये आपके आज के दिन में कुछ परेशानी क्रिएट कर दे। इसके अलावा कमाई की तौर पे बात करें, कोई परेशानी नहीं, आर्थिक मोर्चे पर कोई परेशानी नहीं है। नौकरी करने वाला बहुत आसानी से आगे बढ़ेगा। तो वहीं पर आज के दिन सीनियर्स का सपोर्ट मिलना, उनसे अप्रिसिएशन प्राप्त होना और खुल करके उनसे बात करना, ये सभी चीजें मुमकिन होती नजर आएंगी आपको। यहां पर ससुराल पक्ष से भी इंटरफेरेंस है या कोई बातचीत है जिनसे आपको पसंद नहीं आ रहा है, तो वहां पर आप उन्हें वापस हटाने का काम, पीछे करने का काम बड़ी आसानी से करते नजर आएंगे। वहीं पर गृहिणियां जो हैं, होम मेकर्स हैं, वो भी इसी बात को आज के दिन ध्यान में रखेंगी कि एक हद तक हर चीज को सहन करेंगी, उसके बाद में फट करके रिएक्शन हो या तो फिर प्यार से ही कहना हो कि इससे ज्यादा हमसे नहीं हो पाएगा, वो ज्यादा बेहतर रहेगा कि अपने रिश्तों में एक सीमा आपको आज के दिन खींचनी होगी। यहां पर चाहे घर परिवार की बात कहें, कमाई की बात कहें, तो हर चीज आपके लिए पॉजिटिव ही रहेगी। गोल्डन कलर का इस्तेमाल इस समय में करेंगे तो और ज्यादा बेहतर है। तो शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 5। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, पर विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए 75% यहां पर पॉजिटिव बन रही है। जीवन साथी के द्वारा गेन भी मिलेगा, तो अच्छा खाने पीने को भी मिलेगा, अच्छा टाइम स्पेंड करने को मिलेगा। तो वीकेंड गेटअवे जिसे कहा जाता है, ये छुट्टियां आने वाली है, उसमें परिवार के साथ में, अपने लाइफ पार्टनर के साथ में, बच्चों के साथ में घूमने जाना चाहते हैं, तो ये प्लानिंग जो है वो इस समय में आपकी जरूर कारगर सिद्ध होने वाली है। यहाँ पर लिटरेचर की तरफ भी आपका इंटरेस्ट ज्यादा बढ़ेगा, तो वहीं अपने पैशन को फॉलो करने के लिए समय निकाल करके देखिए, बहुत ज्यादा आपको खुशी महसूस होगी। कमाई के तौर पे नौकरी करने वाले के लिए इस समय में परेशानी नहीं है, उल्टा नौकरी करने वाले के लिए तो ये कहूंगा कि टीम के साथ में अगर कहीं बाहर घूमने का मौका मिलता है तो जरूर इसको लीजिए। टीम और ज्यादा अच्छे से बिल्ड कीजिए, उनके अंदर क्लोजनेस बढ़ाइए, ताकि जो पॉलिटिक्स है, ऑफिस पॉलिटिक्स, उससे आपकी टीम अलग रह सके और एक दूसरे को सपोर्ट करके आपके टारगेट्स को पूरा कर सके। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9।
अब बात करते हैं धनु राशि की, तो आपके लिए यहां पर सिक्स हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा के साथ अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स है। 67% आज के दिन में आपको पॉजिटिविटी मिलेगी और खास तौर पे यंगस्टर्स इस समय में बाजी मारने का काम जरूर करेंगे। कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना है, नए जॉब का इंटरव्यू दे रहे हैं, जॉब चेंज करना चाहते हैं उसके लिए इंटरव्यू दे रहे हैं, स्ट्रीम चेंज करना चाहते हैं, तो ये सभी तरफ से आपको आज के दिन सफलता मिलने वाली है। पैसों को लेकर के चिंताएं कम रहेगी तो खर्च भी कम होंगे। ऐसे समय में आप ज्यादा अपने आप पर, अपने बिजनेस पर और आप सोसाइटी के लिए क्या कर सकते हैं उस तरफ आपका ध्यान ज्यादा रहने वाला है। हेल्थ में भी इस समय में बेहतरी बनी रहेगी तो लोगों का साथ, एप्रिसिएशन और इज्जत आपको जरूर प्राप्त होगी। यहां पर पिंक कलर का इस्तेमाल आज के दिन जरूर कीजिएगा। शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 5। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। सिचुएशन ओवरऑल यहां पर जो आपके लिए बन रही है वो है 67% सपोर्ट की। ऐसे समय में गठिए का रोग हुआ, सांस लेने में परेशानी, छाती में दर्द, हाथों का कांपना, ये समस्याएं उभर करके सामने आ सकती हैं। इनके लिए सही समय पर डॉक्टर से परामर्श लेना, अपनी दवाइयां समय पर लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहीं ये कहूंगा कि अपने बिजनेस में, अपने नौकरी में, अपने स्टार्टअप में आपको परेशानी होने नहीं वाली। इस समय में उल्टा फंडिंग को लेकर के अगर कहीं बात करने वाले हैं तो आगे बढ़िए, आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स जरूर मिलने वाले हैं। बस एक बात का ख्याल रखिएगा कि लॉजिकली बात कीजिएगा, सपनों की दुनिया से बाहर निकल करके बात कीजिएगा और गलत लोग जो हैं उनकी पहचान करके उनको अपने आप से दूर करना ज्यादा समय आज के दिन बेहतर रहेगा, क्योंकि अक्सर जो लोग जलते हैं वो आपके काम को होता हुआ नहीं देख सकते। आपके काम में अड़ंगे आज के दिन जरूर लगाएंगे और आपके काम को पूरा होने से किसी भी तरीके से रोकने की कोशिश करेंगे, पर फिर भी आप आगे बढ़ेंगे। ऐसे समय में ब्राउन कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए बहुत शुभ साबित होने वाला है। शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 2। तो वहीं पर पान का पत्ता जो होता है उसमें एक इलायची और 2 लौंग बांध करके कहीं घर के बाहर आप रख दीजिएगा। कोई भी इंसान जो परेशान करने की कोशिश करे या फिर किसी भी तरीके से आपको हार्म करने की कोशिश करे तो उससे आपका बचाव हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, पर यहां पर साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 30 डॉट्स ओवरऑल मिलके आपके दिन को 67% सपोर्टिव बनाते हैं। फिर भी ये कहूंगा कि आज के दिन रिलेशंस में ऊंच नीच देखने को मिल सकती है।
चाहे अपने लव इंटरेस्ट की बात करें, अपने लाइफ पार्टनर की बात करें, जिनके साथ में रिलेशनशिप में हो उनकी, या फिर जिनसे अफेक्शन है उनकी, यहां पर आज के दिन गड़बड़ी हो सकती है। बातचीत में कहीं ना कहीं पे अपनी डिमांड्स में, अपन जो चाहते हैं उसमें परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। सामने से एक्सेप्टेंस ना हो या फिर आपको वापस तड़क करके जवाब दे दिया जाए, वो शायद पसंद ना आए और इसके कारण ही मन उदास हो सकता है। पर यह शाम के समय की बात है, सुबह के समय में कहीं ना कहीं उत्तेजित ज़्यादा रहेंगे। लोग आपको चढ़ाने की कोशिश करेंगे, आपको जान पूछ करके परेशान करेंगे कि किसी भी तरीके से आप गलत स्टेप लें और खुद का नुकसान कर बैठें, ताकि सामने वाले को मजा लेने का भी मौका मिले और वहीं आगे भी आपकी गलतियों के कारण वो बढ़ जाए। तो ऐसे में बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ने की जरूरत है, क्योंकि यहां से सोचने की जरूरत आज के दिन ज्यादा है। यहां पर आर्थिक मोर्चों पर अगर बात करें तो छोटे मोटे लॉसेज आज के दिन उठाने पड़ सकते हैं। वो शायद इस कारण कि इमोशनली भी आज के दिन परेशान ज्यादा हैं, तो वहीं पर दूसरों को फेवर देने की आज जो काम है, आपने जिनसे काम लिया है, आज के दिन उनके लिए कुछ काम करना पड़ सकता है, जिसके कारण खुद के काम पर फोकस हटाना पड़े। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए स्काई ब्लू कलर, जिसे हम लाइट ब्लू भी कहते हैं, आसमानी कलर कहते हैं। तो शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर फाइव। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में अड़तीस डॉट है, पर प्रत्यारी तारा का साथ ओवरऑल सिचुएशन नाइंटी परसेंट फिर भी आपके लिए पॉजिटिव है। इस समय में प्रॉपर्टी देखने जाना चाहते हैं, देख रहे हैं, लोगों से बात चल रही है, कमर्शियल प्रॉपर्टी का अग्रीमेंट साइन कर रहे हैं या साही दे रहे हैं, तो इस तरफ आज के दिन आपको फायदा जरूर देखने को मिलेगा। यहां पर अपने इज्जत में भी उछाल देखेंगे, तो वहीं पर यह भी देखेंगे कि आज के दिन जो इच्छाएं हैं वो कम है और कमाई ज्यादा हो रही है। यहां पर ओवरऑल डेवलपमेंट का दिन है, खुद के लिए भी अपने परिवार के लिए भी उनकी इच्छाओं को भी पूरा करेंगे, तो वहीं एक नई स्ट्रीम ऑफ इनकम आप इस समय में बनाने में जरूर सफल होंगे। बस बात इतनी सी है, थोड़ा पेशेंस रखिएगा और अपना ईगो जो है उसको चेक में रखिएगा। अक्सर कहा जाता है जब शनि की साढ़े सात ही चल रही है मीन राशि के लिए, तो बार बार मैं आपको कहता हूं कि मैं ही हूं जो हूं, ये फीलिंग आप में पनप रहती है और यही चीज आपकी डाउनफॉल का कारण भी बनती है। तो ये जो ईगो है, ईगो को चेक में रखिएगा, हर चीज आपके मन मुताबिक हो सकती है, बस थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। यहां पर ब्राइट येलो कलर का अगर इस्तेमाल करते हैं तो शानदार रिजल्ट्स आज के दिन मिल सकते हैं। तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर एट। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। कर्म और भाग्य का सिद्धांत क्या कहलाता है, क्या कहता है? यहां पर इस बात को एक ही एपिसोड में करना मुमकिन नहीं है, तो इसके कारण कल के दिन भी इसी बात पर हम चर्चा करने वाले हैं। दो दिन तक लगातार आपको बने रहना पड़ेगा।
बात कुछ ऐसी है कि जीवन में हम कर्म के माध्यम से जो चाहते हैं वो पा सकते हैं। मेहनत करना, वो कर्म को ही भगवान मानते हैं। कुछ प्रश्न है ये आदिकाल से इंसान को परेशान और हैरान करते आए हैं, जैसे कि मुर्गी पहले आई या अंडा आया। ये हंसी की बात नहीं है, सही में लोग ये पूछते रहते हैं। कुछ इसी तरह का विरोधाभास हमें कर्मों का और भाग्य का इनके सिद्धांतों में भी मिलता है। प्राय ये बहस अक्सर छिड़ जाती है कि मानव जीवन में किस वस्तु का ज्यादा महत्व है, भाग्य का या कर्म का। अब कर्मवादी सिद्धांत मनाने वाले तर्क रखते हैं कि संसार कर्म के सिद्धांतों पर ही टिका है। जीवन में हम कर्म करके इसके माध्यम से जो चाहें वो पा सकते हैं। वो कर्म को ही भगवान मानते हैं और इसके अनुसार देव देव अलसी पुकारा वाली कहावत भाग्यवादी लोग के लिए ही बनी है। अब कर्मवादी व्यक्ति मानता है कि पुरुष अपने पुरुषार्थ के बल पर जीवन में वो हर चीज प्राप्त कर सकता है जिसकी उसे लालसा या फिर आकांक्षा है। देवी भागवत महापुराण में भी कहा गया है कि आपका भाग्य फले, आपका भाग्य सौभाग्य में बदले तो उद्यम, साहस, धैर्य, बुद्धि, शक्ति और पराक्रम को अपनाइए, ईश्वर आपकी मदद करेंगे। फिर भाग्यवादी मनुष्य इसके अलग सोच रखता है, विपरीत सोच रखता है। उसके अनुसार जीवन में घटने वाली हर घटना भाग्य पर निर्भर करती है। लोग ये कहते हैं कि आपको मिल जाएंगे कि ईश्वर की इच्छा के बिना तो एक पत्ता तक नहीं हिलता, फिर बाकी बातों की तो बात ही छोड़ दीजिए। फिर रामायण में भी कहा गया है, होई ही सोच जो राम रखी राखा, को करी तर्क बढ़ावे साखा, कही लगे जपन हरिनामा, गई सती जह प्रभु सुख धामा। मतलब यह है कि जो कुछ राम ने रच रखा है वही होगा, तर्क करके कौन विस्तार बढ़ावे। ऐसा कहकर शिवजी भगवान श्री हरि का नाम जपने लगे और सती जी वहां गई जहां सुख के धाम प्रभु श्री रामचंद्र जी थे। यह प्रसंग उस समय का है जब माता सती जी ने श्री शिव भगवान की बात पर विश्वास नहीं किया कि श्री राम जी ही परम ब्रह्मा और ईश्वर हैं और माता सीता जी श्री राम जी की परीक्षा लेने जा रही थी। इस प्रसंग से भाग्यवादी सोच वाले लोगों को संबल मिलता है कि जब सदाशिव और माता भागवती भी नियति के खेल का शिकार हो सकती हैं, फिर हम इंसान जो हैं वो तो गिनती में भी नहीं आते हैं। ये जो गिनती करना है ये बेईमानी है। यहां धर्म संकट खड़ा हो जाता है कि फिर जीवन में किस चीज को हम पतवार बना करके आगे चलें।
कर्म को या भाग्य को? जिन लोगों ने जीवन को बहुत नजदीक से अनुभव किया है वो आपको यही बताएंगे कि कर्म और भाग्य को स्थूल रूप से दो अलग-अलग वस्तु प्रतीत हो रही हैं। वास्तव में एक ही कड़ी के दो पहलू हैं। कर्म और भाग्य हमारे दो पैरों की तरह हैं जो एक दूसरे का अनुसरण करते हैं। कभी आपको कर्म का पैर आगे दिखता है तो कभी भाग्य का पैर आगे दिखता है। पर वस्तुस्थिति यह है कि जीवन में आगे चलने के लिए हमें दोनों पैरों की जरूरत होगी। इस बात का आप ऐसे समझ लीजिए कि समझ सकते हैं कि जैसे कपड़े को काटने के लिए कैंची की दोनों धारों का होना जरूरी है, वैसे ही जीवन में आगे अग्रसर होने के लिए भी दोनों वस्तुओं का जरूरत आपको पड़ने वाली है, यानी कि कर्म का और भाग्य का। कर्म से भाग्य का निर्माण होगा और भाग्य के सहयोग द्वारा बेहतर कर्म करने का अवसर हमें मिलेगा। अगर इस बात को समझ रहे हैं तो कल के एपिसोड में बने रहिएगा, क्योंकि इसका तर्क जो है, ये जो तर्क है, इस बात का निचोड़ क्या है, सही में क्या है, यही चीज कल आपके साथ में बताने वाला हूं। कई लोगों को अक्सर जब लोग मुझे कहते हैं कि भाग्य में लिखा होगा तो होगा, जब ये कहते हैं तो उन लोगों को जब ये समझाता हूं तो अक्सर हम दोनों ही हंसते हैं। यही चीज कल आपको भी बताऊंगा और आशा करता हूं इसको समझ करके आप भी हंसेंगे, क्योंकि जरूरी है जीवन जो है वो ऐसे ही बिताने के लिए नहीं मिला है। ईश्वर ने जब मनुष्य बनाया है तो इसका कुछ उद्देश्य है। उस उद्देश्य को जानने के लिए कल इसी एपिसोड को जरूर देखिएगा वापस से। चलिए आज के लिए यहीं पर आप सभी से आज्ञा मानता हूं और हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहेगा, संपन्न रहेगा, सुरक्षित रहेगा। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ रहे, आशीर्वाद रहे। हमेशा की तरह जय श्री राम एवं जय हिंद।